नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम analysis करेंगे, बेसिकली fundamental analysis करेंगे, तो कुछ चार्ट हम देखेंगे Suven Pharmaceuticals Limited के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में। और शुरू करने से पहले जैसे आप जानते हैं कि हम यहाँ पे आपको बताते हैं कि stock analysis कैसे करना है, fundamental fundamental analysis कैसे करना है। तो मैं यहाँ पे analysis करता हूँ अपने खुद के लिए। तो अगर आप Regular updates पाना चाहते हैं, फ्री अपडेट्स पाना चाहते हैं, तो नीचे आपके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रहेगा, तो वहाँ पे जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेसिकली it's free है, फ्री है। तो हम जो भी हमारा वीडियो आएगा, जो भी हमारे कंटेंट आते हैं, कोर्सेस आते हैं, तो उसका अपडेट आपको रेगुलर आपको मोबाइल पे मिलता रहेगा। और हम यहाँ पे प्राइमरीली ऑब्जेक्टिव ये है कि किस तरीके से ये जो fundamental analysis है, किस तरीके से आपको एनालाइज करना है, कैसे एलोकेट करना है, किन चीज़ों पे आपको ध्यान करना है before you invest your hard earned money. तो नीचे इसलिए आप देखेंगे कि मैं बार बार कहता हूँ कि अपना जो इन्वेस्टमेंट आप करने वाले हैं, मेक श्योर that randomly आप किसी के टिप पे इन्वेस्ट मत करो, खुद थोड़ा सा स्टडी करो। जब भी आप फॉर एग्जांपल गाड़ी खरीदते हैं, बाइक खरीदते हैं, तो वहाँ पे तो इतना research करते हैं, देखते हैं, इवन जो मोबाइल आप परचेज़ करते हैं। और यहाँ पे आप 10 20 लाख, 50 लाख, 80 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ आप अपना लाइफ साइकिल डालोगे, एटलीस्ट यहाँ पे आपको स्टडी डेफिनेटली करना चाहिए। रैंडमली अगर आप इन्वेस्ट करेंगे सो लॉस हो सकता है। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं Suven Pharmaceuticals के बारे में, इस कंपनी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे स्क्रीनर में ही मैक्सिमम चीज़ें आपको जानने को मिल जाती हैं। Suven Pharma is basically pharma का डोमेन में ही है। फार्मा डोमेन जो है वो ग्रो कर रहा है, बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, and India is world's largest manufacturer of pharmaceutical goods. So Suven Pharma is the in the business of contract development and manufacturing organization. Contract development and manufacturing organization का मतलब ये होता है कि जब भी आप कोई भी मेडिसिन बनाते हो फार्मा इंडस्ट्री में, सो यहाँ पे डेवलपमेंट करना पड़ता है, जैसे मॉलिक्यूल डेवलप करना पड़ता है। जो भी आप टैबलेट खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, it's basically a molecule, a protein, it can be, it's basically a molecule. अलग अलग तरीके के मॉलिक्यूल बनाए जाते हैं जो आपके जो प्रॉब्लम्स होते हैं बॉडी को उसको सॉल्व करते हैं। तो उस मॉलिक्यूल को डेवलप करने के लिए बहुत सारे स्टेजेस होते हैं और इंडिया में बहुत सारे ऐसे फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं या जो ड्रग रिसर्च कंपनीज़ हैं जिनको बाहर से काम मिलता है, अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि वहाँ पे वो आउटसोर्स करते हैं इंडिया में, मैन्युफैक्चरिंग भी आउटसोर्स करते हैं और रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी आउटसोर्स करते हैं। तो ये बहुत बड़ा एक इंडस्ट्री है। तो इस जगह पे Suven Pharma काम करता है। तो Suven Pharma का बिजनेस सेगमेंट क्या है? C D M O. C D M O is development projects and commercial supplies. It engages in N C E molecule development. N C E molecule development क्या होता है ये जानना जरूरी है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि मैं पहले पहली बार स्टॉक जो है वो चेक कर रहा हूँ। न्यू केमिकल एंटिटी मतलब नया केमिकल जो है जिसको आप इस्तेमाल करना चाहते हैं। A drug that contains no active moiety that has been approved by F D A in other application submitted under this. ठीक है, ओके, एक्टिव मोइटी क्या होता है थोड़ा सा research करना ज़रूरी है। बेसिक आप इसी तरीके से मैं research करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मैं मतलब ये खुद अपने लिए मैं research कर रहा हूँ और वही चीज़ मैं रिकॉर्ड करके अपलोड कर देता हूँ, जस्ट एक लाइव कमेंट्री देता हूँ, तो आप एटलीस्ट आपको ये पता चलेगा कि क्या होता नहीं होता है। Active moiety is an is the molecule और ion.
That cause the drug to be an ester salt including, basically यहाँ पे वही सॉल्ट आपको दिया जाता है इन टैबलेट फॉर्मेट या जो भी है, including hydrogen and coordination bonds और non covalent derivative. Okay okay, active moiety and active ingredient, entire mixture is the active ingredient. अच्छा, और यहाँ पे each component of molecule that contributes to the drug's effect is active. अच्छा ठीक है, ओके ओके ओके, समझ गया। समझ देख रहे हैं ना कि आपको अभी पता चल गया, मुझे पता चल गया एक्टिव मोइटी क्या होता है, एक्टिव इंग्रेडिएंट क्या होता है, आपको भी पता चल गया। जैसे आप सुनते हैं ना एडवर्टाइजमेंट, एक्टिव इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। This is a high value add high margin business. SPL supplies intermediate for four molecules addressing rheumatoid arthritis, ठीक है, diabetes, depression and women's health. तो इनका फोकस होता है rheumatoid arthritis, diabetes, depression and women's health. This segment makes up of 78% of its revenue. वाह, मतलब डेवलपमेंट में इनका मैक्सिमम इनकम होता है। The company has a strong order book with new clients being consistent consistently added and most clients are big pharma companies in Europe. जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, मैंने देखा भी नहीं था, मैं फिर भी आपको बता दे रहा हूँ कि यूरोप और यूएस के कंपनी जो है वो आउटसोर्स करते हैं अपने काम को। The company is looking to shift its intermediate to API manufacturing and is discussion with client regarding this. API manufacturing active uh, ingredients इसको बोलते हैं। API manufacturing जो है वो मैक्सिमम चाइना से हमारा इंपोर्ट होता है, तो हमारी कंट्री में भी ये किया जा रहा है कि भाई uh, किस तरीके से API manufacturing India में भी कर सकते हैं। Speciality chemicals, okay, agrochemical in this segment currently working to with new molecule. अच्छा ठीक है। Contract technical services, this comprises fees uh, for technical services provided for company to global. अच्छा, it also includes royalty from exclusive marketing license uh, for its malathion lotion. अच्छा, the company is uh, planning for a 600 crore large plant of which will be utilized for facility upgradation and this will be over ongoing capex 320 crore. मतलब ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि देख के लग रहा है कि हाँ भैया कंपनी जो है वो ग्रोथ कर रही है, उसका अच्छा ऑर्डर बुक है, उसको काम मिल रहा है, उसके कस्टमर भी बहुत सारा है एंड बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। और बेसिकली ये दो कंपनी था, तो दो कंपनी को इन्होंने डीवर्ज डीमर्ज कर दिया। एक है Suven Pharma और एक I think Suven health बोल के एक है। Suven Pharma incorporated is own by SPL and Suven pharmaceutical limited. ठीक है, तो बेसिकली फार्मा कंपनी है आपका। प्राइमरीली इसका जो आता है मैक्सिमम इनकम आता है आपका डेवलपमेंट से, और बाकी जो है वो आपका मैन्युफैक्चरिंग से आता है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा इसका चार्ट देखेंगे। चार्ट देखने के बाद हमें पता चलेगा कि क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, सो कैसा प्राइस मूवमेंट हो रहा है, नहीं हो रहा है, will be able to understand. तो ये लिस्टिंग हुआ था 2020 में नाइन्थ मार्च को at the price of 170 160 something 170 something. तो उसका जो है ठीक है, उसके बाद इन्होंने स्टॉक स्प्लिट किया हुआ है, पच्चीस सितंबर को। फिर उसके बाद अगर हम इसका लॉन्ग टर्म व्यू देखते हैं तो डेफिनेटली बहुत अच्छा ग्रोथ दिया इसने, नियर अबाउट ट्वाइस टू पॉइंट तीन गुना इसने रिटर्न दिया नियर अबाउट। और यहाँ पे जो है ये अप ट्रेंड में ही चल रहा है। एंड उसके बाद एक चीज़ यहाँ पे मैंने देखा कि जो साइडवेज मूवमेंट आपको ये समझ, वो तो लॉन्ग टर्म था। अभी जो है from the time of fourteen January 2021, वहाँ से आपका 22 मार्च तक 2022 तक आपका साइडवेज मूवमेंट हो रहा था, उसी मतलब एक ही रेंज के अंदर वो था, ठीक है। वो रेंज मतलब चार सौ साठ रुपये और पाँच सौ अस्सी के बीच में ही वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे साइडवेज मूवमेंट कर रहा था। और उसके बाद उसने ब्रेकआउट किया है तेईस मार्च को, उसने ब्रेकआउट किया जो भी जो उसका लेवल था फाइव एट्टी का। फिर उसके बाद अभी जो मूवमेंट चल रहा है कि इसने मूव करना ब्रेकआउट किया था आपका तेईस मार्च को, उसके बाद अब आपका अट्ठाईस मार्च से, या अगर हम पकड़ते हैं तेईस मार्च से, अभी वो साइडवेज मूवमेंट ही कर रहे हैं। तो अगर आप लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म देखते हैं तो आपको एटलीस्ट ये पता चलेगा, this is how you do little bit of technical analysis. और यहाँ पे मैं डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ, मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि भाई रेजिस्टेंस लेवल क्या है, ये सपोर्ट लेवल है, मतलब ये प्राइस जो था 458 ये सपोर्ट लेवल था, फिर वहाँ पे 580 जो था वो रेजिस्टेंस था, उसी के अंदर वो ट्रेडिंग कर रहा था। तो अगर आप शॉर्ट टर्म कर रहे थे that was a you know a good time because you will be you are able to figure out कि इसी रेंज में ये फ्लक्चुएट करेगा तो उसी रेंज में उसको परचेज़ करना है। फिर उसने ब्रेकआउट किया, तो अभी आप देख पा रहे हैं कि डिविडेंड ये उतना देता नहीं, एक रुपये दो रुपये चार रुपये करके डिविडेंड देता है। अर्निंग जो है थोड़ा सा गिरा था, अर्निंग डेफिनेटली यहाँ पे गिरा था थर्टीन परसेंट। फिर आस्ते आस्ते इसने अर्निंग जो है वो पिकअप किया है। डिविडेंड भी ज़्यादा कुछ देता नहीं है। So you will be focusing on, यहाँ पे अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप किसके लिए इन्वेस्ट करेंगे, आप इन्वेस्ट करेंगे, आप किस लिए इन्वेस्ट करोगे, आप इन्वेस्ट करोगे किसके लिए, कैपिटल ग्रोथ के लिए। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हो कैपिटल ग्रोथ के लिए, आपको कैपिटल ग्रोथ के लिए ही you will be investing in this company. और अभी अगर बीएसई के वेबसाइट में चले जाते हैं तो बीएसई के वेबसाइट में हमें ये बताता है कि भाई कंपनी का जो है looks very good, excellent quality बता रही है। uh, यहाँ पे कोई बल्क डील, ब्लॉक डील ये सब कुछ नहीं हुआ है। और यहाँ पे एफ आई आई जो है उसने अपना होल्डिंग जो है वो बढ़ा के रखा हुआ है। ये बीएसई के वेबसाइट में आप जाके चेक कर सकते हैं, it gives you a fair idea कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, and that's a nice way of understanding. Performances एक साल में चौबीस परसेंट दिया है, ईयर टू डेट मतलब जनवरी से इसने बीस परसेंट दिया है, एक महीने में पंद्रह परसेंट, एक हफ्ते में दो परसेंट। मतलब हफ्ता तो अभी शुरू हुआ है, आज क्या तारीख है, आज तारीख है आपका, आज ट्यूसडे ही है, अच्छा ठीक है, मतलब ओके, हफ्ता का दिन कैसे ख़त्म हो जाता है पता नहीं चलता है। तभी ये बता रहा है कि आपका बुलिश है, बुलिश है, so it might be growing, so the company quality is यहाँ पे फेयर बता रहा है। And then we'll be going to screener to figure out, okay, financial trends are very positive, highest sales, profit, P B D I T, P B T, profit before tax, no negative trigger. और यहाँ पे स्केल भी जो है वो पॉजिटिव ही दिखा रहा है। तो अभी यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा इसका जो परफॉर्मेंस है वो तो अच्छा ही है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है। चार्ट देखने के बाद, क्योंकि अभी हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, fundamental analysis not technical analysis, and company की जो मतलब क्या कर रहा है नहीं कर रहा है उसको समझने की कोशिश करेंगे हम लोग।
एंड हम ये सोचने की कोशिश करेंगे whether it is fair to invest in this company or not, consider करना चाहिए नहीं करना चाहिए। इसका रिटर्न जो है it has been better little bit compare to Sensex, but pharma pharma के एरिया में बहुत ज़्यादा होना चाहिए था। It it is suppose to grow a lot. And बाकी इसमें जो है आप बाद में रिसर्च करके खुद देख सकते हैं, बहुत लंबा चौड़ा है। So then we will be going back to screener. So it's a large cap company, stock P is thirty eight, आपका industry P is twenty eight. So it is right now इसका स्टॉक पी जो है वो थोड़ा सा हाइयर है। इट इज़ लुक्स वेरी, मतलब ये एक इंडिकेशन हो जाता है it is you know over valued. R O C is this, operating margin is very low, forty two percent से ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि फार्मा में ज़्यादा होता है। Margin is around seventy two, seventy five, sixty five percent, at least minimum sixty five percent होता है। इवन रिसर्च में तो और भी ज़्यादा होता है। Book value is forty eight, but यहाँ पे करंट प्राइस जो आप देख रहे हो five ninety six, so more than you know twelve times. Highs and lows आप देख रहे हैं तो नियर अबाउट हाई के वहाँ पे घूम रहा है। Dividend yield is point three four which is very low, so will be investing for what, capital growth, correct. Promoter holding है sixty percent, enterprise value is fifteen thousand crore, debt कम उतना नहीं है, E P S is fifteen rupees. ठीक है, चलो अभी यहाँ पे चार्ट अगर हम चेक करते हैं, चार्ट देखने के बाद आपको क्या पता चलता है कि यहाँ पे ये पंप एंड डंप हुआ है, यहाँ पे भी आपका पंप किया गया है, फिर यहाँ पे डंप कर दिया है, फिर यहाँ पे पंप हुआ है, फिर आस्ते आस्ते डंप हुआ है, यहाँ पे आपका पंप हुआ है, फिर यहाँ पे डंप हुआ है। तो ये यहाँ पे भी बहुत भयानक ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे पंप हुआ है, फिर अभी वो नीचे की तरफ आ रहा है। So right now it is over valued. आप चार्ट फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए देखने के बाद पता चल जाएगा कि भाई जो इंट्रिंसिक वैल्यू है उससे बहुत ऊपर ये ट्रेड कर रहे हैं। So intrinsic value should be near about this. So मतलब चार्ट देख के मैं बोल रहा हूँ, मैं एनालिसिस करके नहीं बोल रहा हूँ। तो intrinsic value should be near about five ninety five. तो यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू अगर आप चेक करना चाहते हैं तो बी एस ई के वेबसाइट में आपका इंट्रिंसिक वैल्यू दिखाता है। होल्डिंग जो है आप देख पा रहे हैं, एफ आई आई का जो है म्यूचुअल फंड ने इसके five point two percent, other D I I non institutions यानी पब्लिक इज़ ट्वेंटी फाइव परसेंट. और यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं कि दो साल में इसने नियर अबाउट आपका टू एटी फोर परसेंट इसने ग्रोथ दिया, मतलब तीन गुना आपको पैसा बना के दिया, which is very nice. And that's about it. अभी चलिए देखते हैं uh, इसमें इसमें जाके चेक करते हैं। So right now looking very over valued. और उसमें अगर सेल्स अगर देखते हैं तो सेल्स का जो है ग्रोथ हुआ है, not that much. Suven pharmaceuticals ही है ना, दूसरा कंपनी तो नहीं है, नहीं है, सेम कंपनी है Suven Pharma. एक्सपेंसेस जो है वो भी इसने ग्रो किया है, मटेरियल कॉस्ट जो है उसने मोर और लेस सेम है, एम्प्लॉय कॉस्ट भी मोर और लेस सेम है, सेल्स भी जो है वो ठीक है, मतलब it's okay. Operating margin is more or less the same thing and other income has little bit increased, मतलब ठीक है, that's fine.
Profit before tax is 137 crore, so profit भी इसका ग्रो हुआ है। EPS was three, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि 4000, 3000, 2000, ये आपको इसलिए समझना पड़ेगा कि तब वो प्राइवेट कंपनी था, इसलिए अर्निंग पर शेयर मतलब वो शेयर जो है कम शेयर था, इसलिए प्रॉफिट भी ज़्यादा था। जब उसका पब्लिक करते हैं तो वो शेयर को आप स्प्लिट करते हैं। सोचिए कि एक शेयर को उन्होंने 200 शेयर बना दिया, या अभी इस इस कंडीशन में उन्होंने कितना किया, इसका डिवाइडेड बाई 1000, मतलब जितना भी शेयर था it has you know multi, अगर 10,000 शेयर था अभी उसको 1000 टाइम्स उन्होंने मल्टीप्लाई करके मार्केट में बेचा है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको परचेज कर सकें। तो EPS जो है वो भी इसने कंसिडरेबली ग्रो किया है, ग्रोथ हुआ है, which is fine. Sales has gone up, which is fine. Operating margin is more or less the same thing, but यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन ज़्यादा होना चाहिए था। रिजर्व्स भी इसका ग्रो हुआ है, रिजर्व्स भी ग्रो हुआ है, that is fine. Cash equivalent, हाथ में पैसा भी इन लोगों का ठीक है, कोई इशू नहीं है। Cash in hand is this. पर यहाँ पे इनका जो कैश कन्वर्जन साइकिल था वो बहुत ज़्यादा था, मतलब दो साल बाद, डेढ़ साल बाद आपको पैसा मिलता था, अभी 200 दिन बाद पैसा मिलता है, अभी 180 दिन बाद, मतलब छः महीने बाद आपको पैसा मिलता है। So that is something to be concerned about. Inventory days has gone up, मतलब 240 दिन आपका इन्वेंट्री पड़ा रहता है, so that is something which is concerning. Debtor days has gone down, ROC has you know fine. Public holding जो है उन्होंने स्लोली एंड ग्रेजुअली सात परसेंट जो है छोड़ दिया है, which is part of concern. FII ने उसका बिल्डअप किया है, DII ने भी उसका थोड़ा थोड़ा बिल्डअप किया है, प्रमोटर ने अपना होल्डिंग जो है ठीक रखा हुआ है। क्रेडिट रेटिंग इसलिए देखेंगे क्योंकि ज़्यादा डेट है नहीं इसका, एक सौ सत्तर करोड़ का डेट है, ए प्लस है, ए प्लस है, मतलब ये पैसा दे सकता है क्योंकि मतलब कोई इशू नहीं है उसके पास, ऑल्दो कैश इक्विवेलेंट नहीं है, but still it है, it is making money, so it can pay back the companies from where they have taken loan. So मोटा मोटी एवरीथिंग is fine. अभी इनका अगर आप फाइनेंशियल रिपोर्ट देखना चाहते हैं so definitely you can look into it, but more or less मेरे को जो लग रहा है this company is fine you know, but I am kind of like I was expecting better result because नया कंपनी है, ऐसा नहीं कि नया कंपनी है, बेसिकली दो कंपनी का जो है, मतलब एक कंपनी था Suven something, let me check, Suven life sciences जो है, सुवेन लाइफ साइंसेस से आई थिंक ये अलग हुआ है, and that is that this is a new company which got listed during the time of COVID. So I am kind of concerned because ये उतना growth मुझे नहीं दिख रहा, although it's a large cap company, but still I'm not getting, I'm not able to see that kind of growth that I am expecting from a pharma company, and uh, it's not that diversified also. But यहाँ पे अगर मैं long term I would not invest into it because right now I'll be waiting. Uh, बाकी सब ठीक है, ऐसा नहीं कि कंपनी ख़राब है, बट इसका जो परफॉर्मेंस है या जो भी है, it is right now in a very nascent stage, at least for me it's a nascent stage. थोड़ा सा मच्योर होगा तो मुझे पता चलेगा कि भाई इसका बुक वैल्यू से करंट प्राइस पर current price is way higher and looks very high you know high highly overvalued. So right now it's not the time to invest in this company, but although it's a very good company, I would definitely keep it in my follow list क्योंकि इसका रेगुलर मुझे अपडेट मिलता रहेगा। But whenever I see that the value is coming near about 480, 470 something like that, तब उस टाइम में आप थोड़ा सा कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे चार्ट में आपने क्या देखा था, एक साल में जो मूवमेंट हो रहा था वो 460 के एरिया में आपका मूवमेंट हो रहा था। ऑल्दो इसने ब्रेक थ्रू किया है, मतलब ब्रेकआउट किया है, ब्रेकआउट करने के बाद वो नीचे गिरना चाहिए नियर अबाउट 571, ठीक है। 571 के बाद मैं अभी ये देखूंगा कि अभी जब ये गिरेगा वो 571 के नीचे गिरता है या 571 से आपका जो है उसको सपोर्ट मिलना शुरू करता है। तो अगर 571 से अगर सपोर्ट मिलना शुरू करता है तो आपको पता चल जाएगा कि भाई कंपनी, ये जो कंपनी है इसका स्टॉक जो है 570 के रेंज में, फाइव फाइव सेवेंटी, फाइव सिक्सटी के रेंज में ही रहेगा, वहाँ से उसको सपोर्ट मिलने वाला है। Then you can go into that. पर अब अगर वो 570 के नीचे आता है then I will be waiting and I will be looking for the second support, that is 463। 463 में अगर उसको सपोर्ट मिलता है तो मुझे पता रहेगा कि भाई यहाँ पे आके इसको परचेस करना है, वहाँ पे उसका फेयर वैल्यू मुझे मिलेगा लॉन्ग टर्म में। मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, but at least short term अगर आप करना चाहते हैं so definitely you can do more research into it. अभी ये जो है नियर अबाउट ओवरसोल्ड जोन में नहीं है, ओवरसोल्ड जोन में था, ओवर ओवरबॉट जोन में था, अभी ये ओवरसोल्ड जोन में जा रहा है, तो you can definitely consider it and that's about it. Thank you for watching this video. Safe रहिए, सतर्क रहिए, अच्छे रहिए, मस्त रहिए, इन्वेस्ट कीजिए और मोटा पैसा कमाइए।